समाजवादी पार्टी का खेला बिगाड़ रहे हैं ये चार भोजपुरी स्टार। नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, लोकसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का इन चार भोजपुरी स्टारों पर चल रही है भारतीय जनता पार्टी बड़ा दांव, जिससे समाजवादी पार्टी तथा इंडिया गठबंधन को हो रही है बड़ी दिक्कत। इस वीडियो के अंतर्गत हम यही जानेंगे कि कौन है वो भोजपुरी स्टार जिन पे भारतीय जनता पार्टी चल रही है बड़ा दांव। सबसे पहला नाम आता है इस लिस्ट में दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ का। भोजपुरी की स्टार दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ वर्तमान में आजमगढ़ से सांसद हैं। आपको बता दें कि आजमगढ़ को सपा अपना गढ़ मानती है तथा ये समाजवादी पार्टी की परंपरागत सीट रही है, लेकिन 2022 के विधानसभा चुनाव के बाद जब इस सीट पर लोकसभा का उपचुनाव होता है तो भारतीय जनता पार्टी इस सीट को आठ हज़ार छः सौ उन्यासी मतों से यहां पर जीत दर्ज करती है। भाजपा प्रत्याशी दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ को तीन लाख बारह हजार सात सौ अड़सठ मत तथा सपा के धर्मेंद्र यादव को तीन लाख चार हजार उन्यासी मत मिले थे। आपको बता दें कि इस बार के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने जो अपनी पहली सूची निकाली उसमें से दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ का नाम है वो आजमगढ़ से भाजपा प्रत्याशी बनाए गए हैं। हालांकि समाजवादी पार्टी ने इस सीट पर अभी तक अपना कोई प्रत्याशी नहीं उतारा है।
दूसरा।
नाम आता है Yogi Aditya nath के गढ़ गोरखपुर के वर्तमान सांसद रवि किशन का। रवि किशन गोरखपुर के सांसद हैं। अगर हम बात करें रवि किशन के राजनीतिक करियर की तो ये साल 2014 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के टिकट पर Jaunpur लोकसभा का चुनाव लड़े, लेकिन Jaunpur लोकसभा में इन्हें हार का सामना करना पड़ा। बाद में ये भाजपा में शामिल हो गए तथा 2019 के आम चुनाव में इन्हें भारतीय जनता पार्टी ने गोरखपुर सीट से अपना प्रत्याशी बनाया तथा ये वहां से सांसद चुने गए। रवि किशन हमेशा अपने बयानों के कारण चर्चित चर्चित रहते हैं, यानी कि चर्चा में बने रहते हैं तथा समाजवादी पार्टी के ऊपर हमेशा हमलावर रहते हैं। तीसरा नाम आता है मनोज तिवारी का। मनोज तिवारी राजनीतिज्ञ, गायक तथा अभिनेता हैं तथा वह उत्तर पूर्वी दिल्ली से सांसद हैं। उन्होंने 2009 का आम चुनाव समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार के रूप में गोरखपुर से लोकसभा का चुनाव लड़ा, लेकिन सूबे के मौजूदा मुख्यमंत्री Yogi Aditya nath से हार का सामना करना पड़ा। फिर उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के रूप में 2014 का भारतीय आम चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। उन्हें 2016 में दिल्ली भाजपा अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया वह दिल्ली भाजपा के प्रमुख थे तथा जब पार्टी ने 2017 एमसीडी चुनावों में रिकॉर्ड दर्ज की तो उस समय वो दिल्ली के पदाधिकारी थे। चौथा नाम आता है पावर स्टार पवन सिंह का। पवन सिंह को हाल ही में जो भारतीय जनता पार्टी 2024 के जो लोकसभा चुनाव की जो सूची जारी की उसमें पवन सिंह का नाम था। पवन सिंह को आसनसोल, पश्चिम बंगाल की आसनसोल लोकसभा सीट से उन्हें उम्मीदवार बनाया गया था। शत्रुघ्न सिन्हा के खिलाफ उन्हें उतारा गया था, लेकिन किसी कारणवश पवन सिंह इस चुनाव को नहीं लड़ेंगे, यानी कि आसनसोल सीट से नहीं लड़ेंगे। हालांकि उन्हें अब देखा जा रहा है कि बिहार अथवा यूपी से कहीं भी प्रत्याशी बनाया जा सकता है। पवन सिंह एक अच्छे अभिनेता हैं तथा अभिनेता से अभिनेता के स्वरूप को धारण करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। जी ने चारों भोजपुरी नेताओं का हमने आपको नाम बताया, इनके बारे में आप क्या सोचते हैं comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। सही और सटीक खबरों के लिए चैनल को subscribe करें। बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।